When you focus on problems, you'll have more problems. When you focus on possibilities, you'll have more opportunities. There's a positive side to everything. It just takes a positive mind to see it. हर प्राणी के भीतर कुछ बुराइयां होती है और कुछ अच्छाइयाँ। रावण के साथ भी ऐसा ही था। रावण का सबसे बड़ा दुर्गुण उनका अहंकार था, जिसने उसका सर्वनाश करा दिया। लेकिन यह भी सत्य है कि रावण में अनेकों खूबियां भी थी जो कि उसे महान बनाती है। वाल्मीकि ramayana में भी वर्णन आता है कि जब हनुमान जी माँ सीता की खोज में लंका पहुंचे थे तो वो भी रावण की कई खूबियां से आकर्षित हुए। रावण बहुत विद्वान, चारों वेदों का ज्ञाता और ज्योतिष विद्या में पारंगत था। इंसान के मस्तिष्क, बुद्धि और ज्ञान का भंडार होता है, जिसके बल पर वह जो चाहे वो हासिल कर सकता है। रावण को 10 सिर थे, यानी भौतिक रूप में 10 सिर नहीं, लेकिन 10 सिर के मस्तिष्कों में जितना ज्ञान, बुद्धि और कलाओं का भंडार होता है, उतना ही रावण के एक मस्तिष्क में ही है। रावण की विद्वता से प्रभावित होकर भगवान शिवजी ने अपने घर की वास्तु शांति हेतु आचार्य के रूप में रावण को ही निमंत्रण दिया था। रावण अपने तपोबल से सभी देव और ग्रहों को अपने पक्ष में कर लिया था। रावण की कठोर तपस्या से खुश हुए ब्रह्म जी ने रावण को अमरता और विद्वता का वरदान दिया था। रावण रसायन शास्त्र में ज्ञानी होने से कई अचूक शक्तियों को हासिल कर अनेक चमत्कारिक कार्य जैसे अग्निबाण, जलबाण, अदृश्य होना हासिल किए। वेदों की ऋचाओं पर अनुसंधान कर रावण ने अनेक विज्ञान क्षेत्रों में उल्लेखनीय सफलता हासिल की। रावण आयुर्वेद शास्त्र में प्रवीण थे और एक महान कवि भी थे, जिन्होंने शिव तांडव स्तोत्र की रचना कर भगवान शिव को प्रसन्न कर वरदान पाया। यही नहीं, वह वीणा बजाने में भी सिद्धहस्त थे। उन्होंने बेला या रावण हत्ता नामक वाद्य भी बनाया, जो आजकल के वायलिन का मूल रूप कह सकते हैं। रावण अपनी सच्ची लगनशीलता के कारण दिव्यास्त्र, शस्त्र, मंत्र तंत्र की सिद्धियां प्राप्त कर विश्वविख्यात बने। रावण निर्भीक और निडर था। युद्ध के मैदान में श्री राम, लक्ष्मण, हनुमान जी जैसे योद्धाओं को सामने देख वह तनिक भी विचलित नहीं हुआ।
स्वयं श्री राम ने रावण की बुद्धि और बल की प्रशंसा की और जब रावण मृतशैया पर था तो श्री राम ने लक्ष्मण को रावण से सीख लेने को कहा। ramayana के अनुसार हनुमान जी ने रावण का वैभव देखकर कहा था कि रावण रूप, रंग, सौंदर्य, धैर्य तथा सर्व लक्षणों से परिपूर्ण है और अगर अहंकार के कारण वह अधर्म में भी अधिक बलवान नहीं होता तो वह खुद के और लंका नाश कारक नहीं बनता।